हेलो स्टूडेंट्स, आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको बताना चाहती हूँ कि स्टूडेंट्स क्यों चूज़ करें हेल्थ केयर करियर, क्या रीजंस हैं ता, ताकि वो हेल्थ केयर करियर को चूज़ करे और क्या बेनिफिट होता है हेल्थ केयर करियर से। तो मैं डॉक्टर शीतल सागर, मैं आज आप स्टूडेंट्स को अवेयर करना चाहती हूँ हेल्थ केयर करियर के बारे में, जिसमें आपको पता चलेगा कि क्या बेनिफिट है हेल्थ केयर का। हेल्थ केयर करियर क्या होता है? हेल्थ केयर, हेल्थ से रिलेटेड जो भी ट्रेनिंग आपको प्रोवाइड होती है, जो भी आप करना चाहते हैं हेल्थ की फील्ड में, हेल्थ प्रोफेशंस में आना चाहते हैं, वो एक हेल्थ केयर करियर है, राइट। तो क्या कारण है जिसमें से स्टूडेंट्स अपना करियर बना सकते हैं हेल्थ केयर में? तो लाइक जैसे एक आप ट्वेल्थ पास किया किसी ने साइंस से, तो हम ये सब जानते हैं कि वो फिर नीट का एग्ज़ाम देता है और फिर वो एमबीबीएस करते हैं, उनका सिलेक्शन होता है। तो सब इतना ही जानते हैं मोस्टली जो लोग हैं कि साइंस वाला बच्चा एक डॉक्टर बनता है, ठीक है। मगर क्या आर्ट्स और कॉमर्स वाले बच्चे, क्या आप जैसे आर्ट्स या कॉमर्स वाले स्टूडेंट हैं जो ये वीडियो देख रहे हैं, क्या आप लोग ये जानते हैं कि आप लोग भी हेल्थ केयर का एक पार्ट बन सकते हैं, अपना करियर हेल्थ केयर में बना सकते हैं, इसमें फ्यूचर कर सकते हैं अपना? तो ये उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए हैं क्योंकि मैंने देखा है कि लाइक आर्ट्स और कॉमर्स वाला बच्चा अभी भी व्हाट इज़ पैरामेडिकल के बारे में नहीं जानता है। सिर्फ लोग इतना ही जानते हैं कि एक डॉक्टर होता है, मगर ये नहीं जानते हैं कि जो डॉक्टरों के साथ वर्क करते हैं, जो उन्हें सपोर्ट करते हैं, जो उनका स्टाफ सपोर्ट सिस्टम होता है हॉस्पिटल्स में, क्लिनिक्स में, नर्सिंग होम्स में, डॉक्टरों के साथ, तो वो कौन होते हैं? तो ये वो होते हैं पैरामेडिकल टेक्नीशियंस। जैसे एक्सरे टेक्नीशियन, जब आपने देखा होगा कि आप एक्सरे करवाने जाते हैं तो वो डॉक्टर्स नहीं होते हैं जो एक्सरे करते हैं, वो एक्सरे टेक्नीशियंस होते हैं। इसी तरह से सीटी स्कैन मशीन को जो चलाते हैं वो radiology टेक्नीशियंस होते हैं। तो इस तरह के जो टेक्नीशियंस, पैरामेडिकल स्टाफ है, इनकी डिमांड अब बहुत बढ़ रही है। And after Covid health care ने 2020 से लेकर अब तक 2020 तारीख तक 60% ग्रोथ हुई है जॉब एंड स्टाफ में, हॉस्पिटल्स एंड क्लिनिक्स में। अब आने वाले समय में हमें क्या चाहिए? सर्टिफाइड स्टूडेंट्स सर्टिफाइड स्टाफ चाहिए होगा हॉस्पिटल्स में, क्योंकि पहले इस पे हम इतना ध्यान नहीं दिया जाता था, मगर अब हर हॉस्पिटल्स एंड हर क्लिनिक में एक सर्टिफाइड स्टाफ होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हेल्थ केयर एक ऐसा प्रोफेशन है वो आपकी हेल्थ से रिलेटेड है, राइट? और लोगों की हेल्थ के साथ हम खेल नहीं सकते हैं, तो सर्टिफाइड स्टूडेंट और सर्टिफाइड स्टाफ होना भी बहुत ज़रूरी है। तो आने वाले समय में इनकी डिमांड और बढ़ेगी। तो आज ये वीडियो उसी के बारे में है कि आप पैरामेडिकल स्टाफ, उसकी क्या एलिजिबिलिटी रहती है, क्या ड्यूरेशन है, कैसे आप जा सकते हैं, कैसे अपना करियर पैरामेडिकल में बना सकते हैं, इसी के बारे में ये वीडियो रिलेट करती है, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि क्या बेनिफिट होते हैं करियर अपना बनाने के हेल्थ केयर में। तो जो पहला जो मैं आपको बता रही हूँ कि क्यों आप चूज़ करें after 12th, एक आर्ट्स और कॉमर्स वाला बच्चा भी चूज़ कर सकता है। तो इसी वीडियो में मैं यही चीज़ बता रही हूँ उन स्टूडेंट को कि वो आर्ट्स एंड commerce student उसको क्यों चूज़ करे, हेल्थ केयर करियर को क्यों चूज़ करना है, क्योंकि हेल्थ केयर करियर में देखिए डिमांड बहुत बढ़ गई है। लाइक जॉब वैकेंसीज हैं, 64 लाख वैकेंसीज ओपन होती हैं हर मंथ। तो इंडिया में, दिल्ली में, हर जगह पे इनकी डिमांड, पैरामेडिकल टेक्नीशियंस की डिमांड काफ़ी बढ़ गई है। प्राइवेट सेक्टर में, गवर्नमेंट सेक्टर में रैपिड ग्रोथ है, तो इतना कोई स्ट्रगल नहीं करना पड़ता है, कोई कंपटीशन नहीं होता है इसमें। तो इसमें थोड़ा कम आपको कंपटीशन मिलेगा, क्योंकि इसमें अभी सब लोग नॉलेजेबल नहीं है, सब लोग नहीं जानते हैं पैरामेडिकल को। तो ये वीडियो इसीलिए बनी है कि लाइक लोग स्टूडेंट्स ट्वेल्थ के बाद इसमें जा सकते हैं। इस वीडियो में हमने इसी के बारे में बताया है कि हेल्थ केयर करियर में बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा हैं एंड रैपिड ग्रोथ इंडस्ट्री है। हेल्थ केयर सेक्टर दिन पर दिन बहुत ग्रो कर रहा है एंड मोर वैकेंसीज अवेलेबल होती हैं एवरी मंथ। एंड जो हॉस्पिटल्स हैं उनको अपना सर्टिफाइड स्टाफ चाहिए, जो स्टाफ है वो सर्टिफाइड होना बहुत ज़रूरी है। एंड इन ये जो जॉब्स होती हैं हेल्थ केयर की, इनमें फ्लेक्सिबल टाइमिंग्स होती हैं। लाइक अगर स्टूडेंट अपनी preparation करना चाहता है, आ, अपने और एग्ज़ाम्स प्रिपेयर करना चाहता है और डेली लर्निंग किसी चीज़ के लिए करना चाहता है, तो हाँ यस, उसके लिए फ्लेक्सिबल टाइमिंग है। नाइट शिफ्ट कर सकते हैं, जो बच्चे नाइट शिफ्ट करते हैं वो दिन में थोड़ा पढ़ाई अपने लिए वक्त निकाल सकते हैं। तो ऐसा ऐसा है इसमें कि आप अपने अकॉर्डिंग भी टाइम चूज़ कर सकते हैं। तो इसमें जो है पैरामेडिकल में आप डिप्लोमा सर्टिफिकेशन से लेकर डिग्री तक आप कर सकते हैं, वो सब अवेलेबल होती है। अब आप पूछेंगे कि what is the paramedical courses. Paramedical courses होते हैं जैसे DOT, that is the diploma in operation theatre technician हो गया, जो ऑपरेशन थिएटर के अंदर जो स्टूडेंट्स वर्क करते हैं, जो स्टाफ होता है, वो ये कोर्स करके after 12th ये वाला कोर्स करके DOTT करके वो वहाँ पे अपना जॉब वैकेंसीज ओपन होती हैं तो वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। Even government and government sector में भी वो डिप्लोमा करके अपना फ्यूचर बना सकते हैं। तो ये तो था DOTT के ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन। इसी तरह से होता है radiology टेक्नीशियन, DMIT का कोर्स करके, that is diploma in radiology technician, जिसको वो करके CT scans वगैरह करते हैं तो उसमें वो अपना अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से बहुत से कोर्सेज हैं जिसमें आर्ट्स एंड कॉमर्स वाला स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकता है ताकि वो अपना फ्यूचर Healthcare में बना सके। तो इसके लिए काफ़ी काउंसलिंग एंड अब आजकल अवेलेबल है SV5 Healthcare, जिसमें आप सर्च करिए गूगल पे या ये जो नंबर्स हैं आप उस पर कांटेक्ट भी कर सकते हैं फॉर फ्री काउंसलिंग। और जो भी क्यूरी है आपकी, आप डायरेक्ट हमारे काउंसलर से पता भी कर सकते हो कि हम पूरा सपोर्ट करते हैं स्टूडेंट्स को कि उनके जो भी क्वेश्चंस होते हैं कि हमें, हम उनकी स्किल्स को देखते हैं कि वो कौन से कोर्स के लिए परफेक्ट हैं। लाइक like उनकी पहले पूरी काउंसलिंग करते हैं, फिर उनको बताते हैं कि आपके लिए कौन सा कोर्स परफेक्ट होता है, राइट। तो मैंने आपको बताया DOTT, DMIT का कोर्स बताया है, बहुत सारे कोर्सेज हैं। जब आप career counselling के लिए आएंगे तो उसमें आपको और डिटेल इंफॉर्मेशन दी जाती है। कुछ स्टूडेंट्स के जो मदर एंड फादर हैं तो बहुत अच्छे हैं कि मतलब they are very educated and they वो गाइड करते हैं उनको प्रॉपर। मगर हमारी सोसाइटी में कुछ ऐसे स्टूडेंट भी हैं तो जिनके मतलब नहीं गाइडेंस नहीं है उनको, और वो कुछ करना चाहते हैं, बनना चाहते हैं, कुछ Healthcare में जाना चाहते हैं, कोई किसी भी फील्ड में जाना चाहते हैं, मगर गाइडेंस की कमी है, ना टीचर से मिलती है उन्हें, ना पेरेंट्स से मिलती है। तो हम ऐसे ही स्टूडेंट के लिए फ्री career counselling रखते हैं, ठीक है, जिसमें हम उनको करियर पाथ पूरा मैप बना के देते हैं ताकि बच्चा अपने बातों को शेयर करे। क्योंकि हाँ, हमने देखा है, जैसे भी हम career counselling करते हैं तो उसमें हमने देखा है स्टूडेंट ना बहुत चुप रह जाता है, वो अपनी इच्छा जाहिर नहीं कर पाता है अपने पेरेंट्स के साथ में, और उनका career जो उनको बोल दिया जाए कि चलो भाई यहाँ ये कर लो या वो कर लो, तो वो वहीं पे रह जाते हैं। तो एक career काउंसलर का हमारा जो मोटिव है कि एक बच्चे को गाइडेंस देना कि ये आपकी स्किल है, हम पूरा साइकोमेट्रिक टेस्ट करते हैं, पूरा स्किल्स देखते हैं बच्चे की, और उसमें हम हम देखते हैं कि बच्चे की क्या स्किल्स निकल के आ रही हैं जब हम उनसे क्वेश्चंस पूछते हैं, राइट। आ, वो आंसर देता है बच्चा, तो हम ऑब्जर्व करते हैं उसका इंटरेस्ट किस चीज़ में है, उसकी स्किल्स कैसी है। लाइक जैसे Healthcare में भी खाली सिर्फ कुछ कोर्सेज होते हैं जो मशीन से रिलेटेड होते हैं, कुछ कोर्स होते हैं जो सिर्फ बॉडी से रिलेटेड होते हैं। हाँ, कोई स्टूडेंट्स होते हैं Healthcare में तो जाना चाहता है, मगर जिसको ब्लड से डर लगता है, जिसको इंस्ट्रूमेंट से डर लगता है, तो वो उसमें नहीं जाने चाहते, तो उनके लिए दूसरे कोर्सेज है, जैसे एक्सरे टेक्नीशियन हो गया जिससे ब्लड से कोई रिलेशन नहीं है, radiology, सीटी स्कैन, ये सारे कोर्सेज हो गए हैं, डाइट एंड न्यूट्रिशन कर सकते हैं, एक्यूप्रेशर कर सकते हैं। तो इस तरह के काफ़ी सारे हम उनको गाइडेंस देते हैं, क्योंकि पैरामेडिकल में सिर्फ ये सारे कोर्सेज नहीं आते हैं, short term health care courses और भी होते हैं जिनको करके एकदम फास्ट अपना फ्यूचर वो बना सकते हैं और रैपिड ग्रोथ कर सकते हैं अपनी करियर की। पैरामेडिकल एंड Healthcare में हर चीज़ है, लाइक जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत हैं और बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत हैं। तो हम उनको अवेयर करते हैं। अगर जो जैसे जॉब माइंडेड पर्सन होते हैं, जॉब माइंडेड स्टूडेंट होते हैं, उनको हम जॉब के बारे में बताते हैं, राइट। एंड जो बिजनेस माइंडेड पर्सन होते हैं, हम उनको बिजनेस मॉड्यूल्स बताते हैं कि आप कौन सा ट्रेनिंग लीजिए जिससे आप अपना बिजनेस स्टैंड कर सकें, स्टार्टअप कर सकें अपना बिजनेस का। तो इस तरह की हेल्प हम स्टूडेंट्स को करते हैं। तो career counselling क्या होता है? career counselling ना एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम बच्चे का टैलेंट, उसकी इच्छा, उसका चॉइस, उसमें कितने गुण हैं, वो क्या कर सकता है, क्या नहीं कर सकता है, उसका पूरा प्रोसेस करते हैं, देखते हैं, फिर उसको सजेस्ट करते हैं कि उसको क्या करना चाहिए ताकि उसको कम स्ट्रगल करना पड़े और जल्द से जल्द जॉब और बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ मिले। देखिए, कुछ भी करने के लिए, जॉब करने के लिए या बिजनेस करने के लिए आपको स्किल होना आजकल बहुत ज़रूरी है, क्योंकि खाली पढ़ाई करके आप सिर्फ सीधा अगर ट्वेल्थ के बाद सिर्फ अगर आप जॉब ऐसे ही ढूंढने निकल जाते हैं तो आपको पता ही है फिर वो कैसी जॉब मिलेगी, राइट, जो आपकी चॉइस की भी नहीं होती है। मगर जब आप स्किल्ड होते हैं तब आपकी वैल्यू और बढ़ जाती है। तो इसी तरह से स्किल कोर्सेज हम उनको बताते हैं कि कौन-कौन से स्किल कोर्सेज हैं Healthcare में। बहुत से स्किल कोर्सेज हैं जिनको short term and long term दोनों को करके वो अपना करियर बहुत अच्छे से बना सकते हैं। इंटरव्यू प्रिपरेशन में कैसे बैठना है, आपके क्या एटिकेट्स होने चाहिए, कैसा पहनावा होना चाहिए जब आप इंटरव्यू में जाएंगे, कैसा आपका रिज्यूम होना चाहिए, बायोडाटा होना चाहिए। तो ये जो सारी चीज़ें हैं हम काउंसलिंग के दौरान और जो ट्रेनिंग हम प्रोवाइड करते हैं उसमें हम स्टूडेंट्स को बताते हैं। अगर आपको कुछ सीखना है और आपको एक अच्छी सही दिशा पकड़नी है तो एक करियर कोच का होना बहुत बहुत ज़रूरी है आज के टाइम में। तो जो हम SV5 Healthcare career coach की कोई फीस नहीं है, हम स्टूडेंट्स को ये फ्री करियर कोचिंग प्रोवाइड कर रहे हैं। आप आ सकते हैं और अप-, अपने लिए एक अच्छा रास्ता और एक नई दिशा देख सकते हैं, ताकि हम आपको गाइड कर सकें, आपका एक मैप बना सकें, राइट, जिसमें आप, आपको काफ़ी सारी डायरेक्शंस मिलेंगी अकॉर्डिंग टू your skills, एक करियर कोच आप स्टूडेंट्स के अंदर, आप लोगों के अंदर क्या एक प्रतिभा है, क्या स्किल्स है, उसको निखारता है। हर एक स्टूडेंट्स का एक मेंटर होना, अब वो चाहे आपका टीचर भी हो सकता है, पेरेंट्स भी हो सकते हैं, अगर वो नहीं है तो आप S V five health care पे भी आ सकते हैं। तो हम आपको एक अच्छी गाइडलाइंस, अच्छा एक मैप फॉर द फ्यूचर आपको हम बना कर देते हैं। दैट इज़ उसका कोई कॉस्ट नहीं होता, that is free of cost. तो आप आइए और अपने बारे में बात कीजिए, क्योंकि जब आप अपने बारे में बात करेंगे, आपकी स्किल्स हमें पता चलेंगी, निखर के आएंगी, तब हम आपको सपोर्ट कर सकते हैं और हर चीज़ आपको बता सकते हैं। आर्ट्स एंड कॉमर्स वाला बच्चा जो कि नहीं जानता कि एक और प्रोफेशन लाइन उनके लिए खुली हुई है, तो वो इसमें, इस पैरामेडिकल में जा सकते हैं और अपना करियर बना सकते हैं। अगर फिर भी आप कुछ क्वेश्चंस या कुछ क्यूरीज होंगी आपकी, तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें डाल के आप पूछ सकते हैं। और हमारी website S W W dot S V five health care dot com पर भी जाकर आप एक फॉर्म होता है उसको फिल कर सकते हैं, तो हमारे काउंसलर्स आपको डायरेक्टली कांटेक्ट करते हैं एंड फ्री काउंसलिंग अवेलेबल है, उसमें भी आप आ सकते हैं। Thank you so much and hope आपके फ्यूचर के लिए all the best. Thank you students.